भय प्रगट क्रिपाला दीन दयाला स्री राम नौमी महट सो दोहजार चवबिस के उपलच्छ में इंगलिस में अगर कहें तो जैसे आप लोग कहते हैं कि मेरा बर्थडे है मेरा बर्थडे उसी तरह से ये भगवान का बर्थडे है और सबसे बड़ी बात है कि सनातनियों का हिंदू का ये पहला महीना भी चैत होता है मार्च पलोजीन के बाद पहला महीना होता है और पहले महीना में हम सब लोग कितने बढ़भागी हैं कि इसी पहले महीना में ही प्रभु स्री राम चंजी का जन्म हुआ है नमस्तार अबसी लाइब का डिस्टल फ्लैक्पॉम देखने आप और मैं हूँ आपके साथ निजी सिंग धर्म में आपस्तार अतनी वारे लोगों के लिए बेहत ही खास चगा अगर कोई है तो मैं मंदिर और खास कर वर्वुव प्रभु श्री राम के आँस्ता में बीन रहते हैं हाली में बने राम मंदीर लोगों में आकर्शन का केंद्र बना रहा है। ऐसे भी राम के संत्त गुरू साहदा बाबा जो कि अपनी आख्ता और भशन अपनी भशनों से लोगों का आकर्शन अपनी ओर करने तरही है। इस रिपोर्ट में सुनिए अपनी भजन और वक्तवे से लोगों को किस तरह आकर्शन का खेद्र बन रहे हैं या बाबा ओम स्री सद्गुर्देव भगवान की जै राजा राम चंद्र भगवान की जै अभए प्रगट क्रिपाला दीन दयाला कौसल्या हितकारी प्रतेक वर्स की भाती इस वर्स भी आपके स्री परमहन सास्रम रानिसराय बक्तियार पूरपटना बिहार में स्री राम नौमी महत्सो दोहजार चवविस के उपलच में इंगलिस में अगर कहें तो जैसे आप लोग कहते हैं कि मेरा बर्थडे है मेरा बर्थडे उसी तरह से ये भगवान का बर्थडे है चैत राम नौमी के दिन भगवान का जन्म हुआ था ऐसी मान्यता है अनादिकाल से वैसे तो भगवान का जब आप भजन चिंतन करने लगेंगे तो प्रभू की अनुभूत हिरदय में होती है लेकिन बाहर में जैसी मान्यता है कि प्रभू स्री राम चंद्रजी का जन्म हुआ था और प्रते एक वर्ष पूरे भारत में ये चैत राम नौमी बड़े धूम धाम से मनाई जाती है और सबसे बड़ी बात है कि सनातनियों का हिंदू का ये पहला महीना भी चैत होता है मार्च कुलोजिन के बाद पहला महीना होता है और पहले महीना में हम सब लोग कितने बड़भागी है कि इसी पहले महीना में ही प्रभू स्री राम चंद्रजी का जन्म हुआ है तो अयोध्या से प्रसिद्य कथा बाचक आचार्य प्रेम सागर जी जो अयोध्या में रहते हैं और पूरे भारत में मानस मरमग्य मानस की बहुत सुन्दर कथा सुनाते हैं वो आप सब लोगों को स्रमण कराएंगे दिनांक होगा 9.04.2024 से मतलब 9.04.2024 से 17.04.2024 तक मतलब 17 तारिक को राम नौमी है तो एककम से ही कथा चलेगी नहवान परायन की तो आप समस्त ग्राम बासी छेत्रवासी प्रभु स्री राम के जितने भी भक्त हैं प्रमात्मा को जितने भी मानने वाले हैं सनातन संस्कृती में जितने भी भक्तों की स्रद्धा है वो स्री प्रमहंस आश्रम रानिस राय बक्तियार पुर में पहुँच करके सायम साथ बजे से रात त्री दस बजे तक मानस मरमग्य प्रेम सागर जी आचार्य के द्वारा आप सब लोग कथा सुन करके अपने जीवन को धन्य बनाए बहुत बड़ी भाग की बात है कि इस बार ही प्रभुश्री राम का अयोध्या में नए मंदिर की प्रथम राम नौमी होगी और अयोध्या से ही आप ये महात्मा जो हैं पधार रहे हैं आचारे हैं आधा महात्मा हो चुके हैं आधा हो जाएंगे तो आचारे हैं बहुत अच्छा सुंदर एक कहीं हमने इनका कथा सुना था तो बड़ी सुंदर मानस पर इनकी अपनी एक व्याक्या है और हरी अनन्त हरी कथा अनन्ता कहाई सुनाई बहुबिदी सबसंता तो आप सब लोग न वगवान की जये.